हालो एवरीवान वेलकम टू दू सेशन हालो डीचर्स पे आप सबका बहुत बहुत सारा स्वागत है मेरा नाम है मादिवी व्यास और आप सब मुझे जानते हैं कि मैं आपकी अनक्यार्डमी की एजुकेटर हूँ सो इस चानल पर मैं आप लोगों को इंग्लिश पढ़ाती हूँ सो सबसे पहले तो जो हमारे न्यू सब्सक्राइबर्स हैं उन्स अपको मैं इतनी सी बात कहना चाहूंगी फटा फट से सेशन को यार आप लाइक करो शेर करो और जिसने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सबसे पहले हालो टीचर्स को सब्सक्राइब करेगा जो की सबसे ज्यादा इंपॉर्डन होता है जैसे कि आप सबको सामने लिखाए दे रहा है अनकाडमी पर जो हमारे एजुकेटर्स होते हैं जो भी हम जितने एजुकेटर्स हैं सबका नेम है तो आप अगर उनको उनके नाम से फॉलो करोगे तो आपको उनकी सारी क्लासिस का एकसेस होता है आप सब मुझे माधिवी व्यास के नाम से अनकाडमी के प्लाटफोर्म पर फॉलो कर सकते हों टेलिग्राम चैनल है हलो टीचर्स हलो टीचर्स पर हम हमारे सारे सेशन को शेर करते हैं बताते हैं आप सभी को I hope आपको आज का जो हमारा क्लास है वो बहुत इंट्रेस्टिंग लगेगा, क्यों? क्योंकि एक ऐसा इंपोर्टन सा छोटा सेशन है ये, जहां पे मैं आप लोगों को कैसे आप एक वर्ड से कितने सारे वर्ड सीख सकते हो, चाहे वो उनकी सिनॉनियम्स हो, या फिर उन वर् आप मुझे माद्वियास के नाम से फॉलो करें, टेलिग्राम चैनल है, हलो टीचर्स और हलो टीचर्स पे मैं आपके सारे सेशन्स लेती हूँ, गाइस अगर हम आगे बढ़ते हैं, तो सबसे इंपोर्टन चीज़, अन अकाडमी की आप पे मैं आप लोगों का फ्री क्लास लेती हूँ, अप पे हम सारे एजुकेटर्स आपके फ्री सेशन्स लेते हैं, उसमें मेरा क्लास जो होता है, वो मंडे टू फ्राइडे सुभर ग्यारा बजे होता है, जो की आपसलूटली फ्री सेशन्स हैं, तो आप में से जो न्यू स्टूडेंस हैं, मैं उनको यही बोल कि पहले आप कुछ दिन हमारे फ्री क्लास लेकर देखिए, और फिर उसके बाद धीरे धीरे आपको हमारे क्लास इतने मस लगने लगेंगे, आपको अपने क्लास इतने जादा अच्छे लगने लगेंगे, कि आप हमारे प्लस क्लास की तरफ जल्द ही हमारे साथ जुरते च academy की आप पे जो plus subscriptions की बात होती है गाइस वो सबसे जादा important plus subscription उसके अंदर ये है कि देखो TET मतलब होता है teaching exams का आपका subscription ले लेना अब आप में से जितने भी students हैं जो teaching exams का एक बार subscription ले लेंगे अब उसके अंदर चाहें आपका KVS हो, NVS हो, DSSSB हो, CTAT हो, UPTAT हो कोई सा भी आपका state TET का exam हो वो सारे exams की आपको यहां पे तयारी कराई जाएगी so you just have to make sure कि आप एक बार subscribe कर ले because देखो subscribe करना मतलब क्या होगे कि आप जिसे YouTube subscribe करते हो पर यहां पे आप क्या करोगे, आप एक plus course के अंदर अपने आपको enroll कराऊगे और जिसे 6 months लिखा है यहां पे आपके सामने, 6 months जो ऐसा जो लिखा है उसमें आपको सुफ मात्रफ 4000 रुपीस का है, जिसमें आपको 6 महिने के दौरान अंदर जितने भी courses आएंगे, जितने भी exams की आगे से आगे vacancies निकलेगी आपको सबकी vacancies के हिजाब से अच्छे तारीके से आपकी तयारी होगी यहां पे अगर आप एक साल का course लेते हैं, तो of course आपके पास वैसा time समय रहेगा कि एक साल के दौरान आपका CTAT दो बार आ जाता है, आपका UPTAT आ जाता है, आपका REIT आ जाता है so इसे बहुत सारे vacancies और exams और in fact now we are expecting KVS का vacancy आपका आने वाला है DTSB के special educator का vacancy अलड़ी out हो गया है, तो आगे से आगे सारी vacancies आएंगी यह सब आपको मिलेगा एक discounted price पे, वो discounted price आपको सामने, दोनों तरफ है, दोस तरफ आपको दिखाए दे रहा होगा तो आपको एक तरफ दिखाए दे रहे है, 3000 तो 3 months का दूसरी सार्ट आपको दिखाए दे रहा हो 2700 तो यह एक minimum discount है, जो हर एक student को मिलेगा, आपको code लगाना है, माधवी, MADH, AVI, जैसे कि आपको मेरा नाम दिखाए दे रहा है, in capital letters और अगर आप एक बार मेरा नाम यूस करेंगे, तो उसके बाद 10 referral code है, apply करना and you will get the discount और discount मिलना चाहिए क्यों, देखो, कोई सा भी ऐसा platform नहीं है, जो आपको सारे exams की तयारी कराए, सारे teaching exams की हर एक platform आपको per to per exam तयारी कराता है, बट Unacademy का platform ऐसा है, जिसने एक revolution लाया है, जो students के लिए education का जो access है, उसको बहुत असान बना रहा है, क्यों, minimal rates है, month-wise subscription है, और उसके अंदर सारे exams आ गये है, यार इससे सस्ता और इससे अच्छा कहीं नहीं मिलेगा, सो माधवी quotes अब याद रखे, discounts अब को मिलेगा, यह मेरे YouTube classes timings है guys, पाच बजे, Monday to Friday, यूपी टर पढ़ाती हूँ, कभी read पढ़ाती हूँ, कभी seatर पढ़ाती हूँ, और special class का timing में आपको बता चुकी हूँ, तो PDF मिलता है, वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, जब जैसा खुद को समय मिले, वैसे पढ़ाई करते हैं, So, synonyms and antonyms by madvivyaas maa, So, let's see in today's class few synonyms, अब synonyms क्या होते हैं भई हमारे, synonyms हमारे होते हैं similar words, मतलब एक शब्द के चार अलग-अलग adjectives या चार अलग-अलग शब्द, मैंने एक word बोला beautiful, हो सकता है, इसके अलावा में 10 अलग words का उपयोग कर सकती हूँ, कर सकती हूँ, reason being, क्योंकि 10 अलग-अलग words का उपयोग किया जा सकता है, और अगर ये 10 अलग-अलग words का में उपयोग करूँगी, तो सुचो मेरे vocabulary कितनी शांदार हो जाएगी यार, तो क्यों नहीं अपनी vocabulary को enhance करूँगी, आप सभी teaching exams की त्यारी कर रहे हैं, और चाहे अपका KVS हो, UP TED जैसा भी exam की नहीं हो, Cantacurious जैसा word आपको पूछा जाता है, prefix suffix पूछे जाते हैं, तो उसके लिए जब तक हमारा vocab पे कमांड नहीं होगा, तब तक हम अच्छा कुछ भी नहीं कर पाएंगे, So let's start our session, and in today's session, let's understand few good synonyms, which you can use in your daily vocabulary, ठीक है, चलो शुरू करते हैं, Your first word for today is huge, huge मतलब क्या होता है, विशाल, अब आप बोलोगे में माधी माम, यहाँ पे अपने huge मतलब तो होता है, विशाल, बहुत बड़ा, तो यहाँ पे मैं आपने ghost क्यों लिखावा है, ghost मतलब तो भूत होता है न, यह एक trick है, जिसके तुरू आप समझेंगे यहाँ पे, इस session में मज़ेदार तरीके से, तो suppose यहाँ पे हमने word लिया है huge, huge का मतलब होता है विशाल, तो huge के जो बाकी synonyms हैं, वो किसे चालो होते हैं, G से, H से, O से, S से, और T से, तो इसलिए अगर जब भी huge word सामने आए आए आपके दिमाग में, तो आप क्या ध्यान रखोगे, आप ghost word को ध्यान रखोगे, भूत, भूत को ध्यान रखा तो मतलब सारी चुट्टी हो गई, तो बहुत असान रहेगा गाई यह आपके लिए समझना, ठीक हैं, so you have got first word, G से, second word you have got from H, third is for O, then S, and then T, so tremendous, stupendous, oversize, humongous, मतलब बहुत huge, इन सबका मतलब क्या होता है, huge, gargantun, so देखिए, simple words है, pronunciation में ऐसा लगता है, gargantun, humongous, oversize, stupendous, and tremendous, stupendous मैंने आपको एक बार बताया था, कि जब कोई चीज बहुत बढ़ी होती, ही है, तब भी हम उसके अंदर stupendous बोलते हैं, oversize, अपने size से बड़ा है, usual than the normal size, which is big, अब big भी बोल सकतो, अब big हमने पता है, हमने huge पता है, हमने gigantic पता है, भई हमें, पर ये जो आपके words है, इनका मतलब भी होता है, huge, so huge से अब हम क्या याद रखेंगे, दोस्तों, huge से हम याद रखेंगे, जब कोई चीज बहुत विशाल होती है, जब कोई चीज बहुत ज़ादा बड़ी होती है, that basically means, ghost, और ghost मतलब, gaganchuan, humongous, oversize, stupendous, and tremendous, easy है, fanboys conjunctions याद किये थे न, बस वैसे ही, ghost याद कर लेना, इतना difficult नहीं है, तो जब जो मर्जी हो, आप अपने different, different adjectives का use कर सकते हो, अच्छे शब्द है, याद रखोगे, माद भी माम को कि, हाँ यार माम आपने अच्छा बताया था, second synonym, ज़्यादा नहीं सिखाऊंगी देखो, बहुत ज़्यादा बड़ा विडियो मैं नहीं बना रही हूँ आपके लिए, बट जो बना रही हूँ, उसमें मैं आपको अच्छी अच्छी चीज़ा सिखाऊंगी, ठीक है, beautiful, beautiful का मतलब क्या होता है, खुबसूरत, yes, हम सब खुबसूरत लोग हैं, हम सब खुबसूरत इंसान हैं, हम सब खुबसूरत दिखने में हैं, हम सब खुबसूरत मन से हैं, सब जने खुबसूरत है, साथ में खुबसूरत से हमें लक में याद रखना है, शायद लड़कियों को यहां पे जादा याद रह जाए वो मुझे नहीं पता बट लाक में का K नहीं है यहां पे बट लाक में का C है यहां पे So L-A-C-M-E से जो इसके सारे synonyms आते हैं We can put them So let's see the word first Lovely She's a beautiful girl She's a lovely girl Alluring He's an alluring person मतलब वो इंसान अंदर से बहुत खुबसूरत है मन का अच्छा है Charming He's got a charming personality Simple है बहुत Magnificent शानदार Beautiful He's magnificent with his activities He's magnificent with his performance He has got a magnificent personality जो चाहो वो बोल सकते हो Easy है समझना E मतलब exquisite सबसे अलग क्योंकि जो इंसान खुबसूरत है वो सबसे different है और सबसे अलग भी है So beautiful means हो गया आपका लाक में जहां पर हमें बस के हटा के सी ध्यान रखना है और माधी में हम यहां पर कोई brand promotion ने गरे वो सिर्फ आपके लिए English को असान बना रही है English को एक ऐसा easy pattern बना रही है कि इस तरह से अगर हम हर एक word के पाँच word भी पाँच synonym भी अगर हम याद रख पाए तो इससे बहतरीन चीज और कुछ नहीं हो सकती है सो आए गया से तना तो हम अपने आप अपने लिए कर ही सकते हैं राइट next word है हमारा displease पापा को नाराज हम नहीं करते हैं और नहीं हम कभी भी कर सकते हैं और नहीं हमें कभी करना चाहिए बढ़ इसका जो synonym words बन रहे हैं वो पापा से ही बन रहे हैं तो पापा को हम नाराज नहीं करते हैं पापा का हम अपमान नहीं कर सकते हैं बट displease का मतलब होता है किसी को नाराज करना किसी का अपमान करना so disrespect करना हम बोल सकते हैं यहां पर ठीक हैं तो पापा पापा से इसका क्या synonym बना है peak annoy provoke उकसाना किसी को ऐसा उकसाना कि आप उस इंसान की डिस्रेस्पेक कर रहे हो बहुत साथ अफ्रॉंट पिक अनॉय, प्रोवोक अफ्रॉंट सिंपल वर्ड्स, बेसिक वर्ड्स बट यू कान पुट इस वर्ड्स अच्छे से आप इन वर्ड्स को समझ पाएं, ऐसे ही हम धीरे धीरे अपनी वोकाब को इन्हांस कर सकते हैं गाईस, इस इस वाट वी आफ तो आया समझ पे लेट्स रवाइस अल दे वर्ड्स, लेट्स रवाइस क्या आप सबसे सबसे पहला से नॉनियम हमने क्या पढ़ा था सबसे पहला से नॉनियम हमने पढ़ा था यहां पे, यूज यूज इस गोस्ट गर्गैंच्वन यूमंगास ओवर साइस स्ट्यूपंड़िस ट्रिमेंड़िस जब कोई चीज बहुत विशाल है यूजवल साइसे ज़ादा बड़ी है तब हम यह सारे सनॉनियम बेसिकली यूज कर सकते हैं ब्यूटिफुल लाख में लवली अल्यूरिंग चामिंग मगनिफिसेंट एक्स्क्विजिट एक्स्क्विजिट साइड इस एक्स्क्विजिट बिल्दिग डिफरेंट है सुन्दर है सबसे बहुत ज़ादा डिस प्लीज नारास करना पापा पापा याद रह जाएंगे पीक अनॉइ प्रोवोक अफ्राइट सिंपल वर्द्स वेरी सिंपल वर्द्स वर्द्स गाइस प्लस कोर्स हम लोगों के आगे से आगे आते रहेंगे और 10th of March से हम लोग आपके लिए एक और बढ़िया शांदार सा प्लस कोर्स लेके आरें जो कि आपका Junior SuperTet का प्लस कोर्स रहेगा आप सब के सब हमारे साथ जो भी हमारे आगे के प्लस कोर्स हैं उनके अंदर आप सब जने जुड़े Unacademy का कैसा प्लाटफोर्म है जहां पे आप लोगों को exam was नहीं month wise subscription मुलता है month wise मतलब उस month में उस duration में जितने भी exam आएंगे सब की तयारी कराई जाएगी ऐसा मौका फिर कहीं नहीं मिलेगा right discount के लिए code सब जोने ध्यान रखेंगे madh, madh, avi in capital letters आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा guys do share in your comments और अगर आपको अच्छा लगा और आप चाहते हैं कि मैं ऐसे और अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए importance पता है बट general English की इतनी नहीं पता है बट पता करो क्योंकि बहुत important होता है कि हम English को अच्छे से पढ़ें समझे और English जो है वो हमारे लिए एक अच्छी language के तौर पे हम उसको सीख पाए, बोल पाए, समझ पाए जो कि बहुत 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 ज़्यादा important होता है ठीक है? सली गाईस, thank you so much अच्छा लगाओ तो सेशन सब जने like करेंगे share करेंगे और जिसने अभी तक हमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया कर लो यार किसका वेट कर रो, कर लो thank you guys, stay safe, bye bye